Jharkhand के Simdega जिले में पुलिस और पीएलएफआइ उग्रवादी संगठन के बीच भीषण मुठभेड़ हुई, जिसमें एक उग्रवादी मौके पर ही मारा गया और एक गंभीर रूप से घायल है, जबकि 2 महिला समेत 5 उग्रवादियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये मुठभेड़ जलडेगा थाना क्षेत्र के बेंदोचुआ गांव में हुई। एसपी संजीव कुमार ने घटना की पुष्टि करते हुए बताया कि पुलिस को बीते कुछ दिनों से लमडेगा जंगल में 12 उग्रवादियों की मौजूदगी की गुप्त सूचना मिल रही थी।
आज सुबह बेंदो चुआ गांव में हमारे फोर्सेस, जिसमें मुख्यतः हमारे एसटीएफ के जवान थे और एसटीएफ के पदाधिकारी लोग थे और हमारे कुछ पदाधिकारी थे, उनके साथ पीएलएफआइ का मुठभेड़ हुआ है, जिसमें एक नक्सली मारा गया है और एक नक्सली घायल हुआ है। घायल नक्सली प्रवीण कंडूलना है, जो बानो क्षेत्र का एरिया कमांडर हुआ करता था। और हम लोगों ने 5 नक्सलियों को पकड़ा है, जिसमें एक जॉनसन बारला है, जो अपने आप को कोलेबिरा क्षेत्र का एरिया कमांडर कहता था। इसके अलावा 2 महिला नक्सली हैं और 2 अन्य नक्सली हैं। कुल 5 लोग गिरफ्तार हुए हैं। एक इनकाउंटर में मारा गया है और एक घायल है, जिसे हम लोगों ने हॉस्पिटल भेज दिया है। इनके साथ ढेर सारा हथियार मिला है, जिसमें एक AK-47 है, 4 315 राइफल है, कट्टा है, ढेर सारी गोली है, एमुनिशंस है, इनका पिट्ठू है और ढेर सारा नक्सली लिटरेचर्स वगैरह मिला है। अभी हम लोग उस पर काम कर रहे हैं और सारा डिटेल्स आपको हम बाद में बताएंगे। लेकिन इसमें हमारे जवानों ने काफ़ी बहादुरी से काम किया। ये प्रॉपर काफ़ी देर तक मुठभेड़ चली है, जिसमें हमारे जवानों ने और हमारे पदाधिकारियों ने बहुत ही बहादुरी से इस मुठभेड़ को लीड किया है और सफलता पाई है।
सर, पुलिस की ओर से कोई हताहत की सूचना?
नहीं, पुलिस की तरफ से किसी को कोई हताहत नहीं हुआ है। बड़ा ही वेल प्लान्ड और वेल टैक्टिकल ऑपरेशन किया गया है ये एसटीएफ के द्वारा। इसमें पुलिस की तरफ से कोई हताहत नहीं। टैक्टिकल ऑपरेशन था। हम लोगों को कुछ इन्फॉर्मेशन आ रहा था इनके बारे में। इनकी गतिविधि काफ़ी बढ़ रही थी, ये लोग संख्या में भी काफ़ी बढ़ रहे थे, जो पता चल रहा है कि संख्या इनका अच्छा खासा बढ़ा हुआ था। तो वैसे में कई दिनों से हम लोग प्लान कर रहे थे और इनके पीछे हमारी एक पूरी ग्रुप थी और ये एसटीएफ का बड़ा ही टैक्टिकल रूप से उन्होंने ये ऑपरेशन किया।
आपको बता दें कि मुठभेड़ में मारे गए उग्रवादी का नाम पंडित था और जो गंभीर रूप से घायल है वो एरिया कमांडर प्रवीण कंडूलना है, जो बानो थाना क्षेत्र के कनारोवा जामबेड़ा का रहने वाला है। News desk.